हेलो दोस्तों मैं हूँ मैभू बली आयां पार्ड अपना फर्स एक्सपोर्ट शिक्मेट स्टार्ट करना चाहते हैं तो हमारे इंस्टूट को जॉइन करो और अपना कोर्स कप्रेट करो आज मैं आपको बताऊंगा एक्सपोर्ट इंपोर्ड में ऑर्मन इंस्टेम-पस और आपको शान करना होता है जब कोई product आप export कर रहे हो उसमें first आपको invoice बनाना होता है invoice में आपको HS code mention करना होता है example बताता हूँ onion को हिंदी में प्यास बोलते हैं और hangrian language में हैमा बोलते हैं और दूसरे देश में कुछ अलग नाम होगा इसलिए HS code use किया जाता है यह HS code 8 digit का होता है importer और exporter के बीच में कभी miscommunication ना हो इसलिए HS code use किया जाता है अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगे like और share करें और हमारे चैनल को subscribe करें thank you so much for watching this video thank you bye bye